हे गाइस, आप लोग कैसे हो? आशा करते हो आप लोग अच्छे होंगे। जैसे कि आप सभी को पता ही होगा, गोरखपुर के जो एक ब्लॉगर थे malti chauhan, वो अब इस दुनिया में नहीं रही है और उनसे जुड़े हुए काफ़ी सवाल है, काफ़ी वीडियो है, जो कि वो मरने से पहले खुशी खुशी गई थी अपने पति के घर पे, ससुराल गई थी। उसने कहा था बाकायदा जो अब मैं ससुराल जा रही हूँ, चाहे मेरे पति चाहे काटे चाहे मारे, कुछ भी फर्क नहीं पड़ता है, चाहे वो कुछ भी करे। ये कह के लास्ट वीडियो था उसका। और बेचारी कह सकते हो उसके शकल पे ना गाइज एक छोटा सा भी वो नहीं था कि लग सकता है किसी को जो ये बंदी ससुराल जाने के बाद सुसाइड कर सकती है, बिल्कुल भी नहीं लगता है। उसका वीडियो आप लोग देख सकते हो किस तरीके से वो हैप्पी होकर डांस कर रही है, रील्स बनाए काफ़ी उसने, और लास्ट में उसने एक, और मालती का ये वाला वीडियो देखिए, इससे
को पता नहीं था, नन्हे ओझा को नहीं पता था कि एक और है, सबको पता था ये बातें, क्योंकि वो सब, सब जानते थे। कौन नहीं जानता था इसे? राहुला रूम दिलाने वाला राहुला है, विष्णुआ के और राधिकावा के रूम दियाए वाला, खैला बाद उन्नन के साथे सुआए वाला राहुला आधार कार्ड पे अपने रूम दिया ले रहा है। अब अपने आप पे हम उतार आई देखा थी, हमारे केहू ना मदद करी।
साफ जाहिर होता है कि malti chauhan भी विष्णुराज के बारे में काफ़ी कुछ जानती थी, जो वो ऑडियंस को नहीं बताना चाहती थी। बहुत सारे सवाल थे उसके भी मन में, जो शायद जवाब अब हमको नहीं मिलेगा, जो कि उसका वही वीडियो में था। और इस वीडियो में इसने काफ़ी पत्रकार के नाम भी लिए हैं, जो जिस लोग से ये परेशान थी काफ़ी, सबका नाम भी लिए और बताइए क्या क्या हो सकता है। तो कुछ बातें ऐसी थी जो malti chauhan भी जानती थी विष्णुराज के बारे में, जो कि आप लोग malti chauhan के मुँह से ही आप लोग सुन सकते हो, तो अंदाज़ा तो आप लोग लगा ही सकते हो। जानते हैं gorakhpuriya bhauji महिला के लिए बहुत लड़ती है, बहुत कुछ करती है, महिला मोर्चा निकालती है हमेशा, पर इस बार जो है ना अगर थोड़ा सा वो तसल्ली रखती और हर एक चीज़ पे नज़र रखती और अच्छे से काम करती ना, तो आज malti chauhan जिंदा होती। बस यही है, महिला मोर्चा निकालने के चक्कर में बेचारी वो अपनी ज़िंदगी से हाथ धो बैठी malti chauhan। और थोड़ा सा तसल्ली ये रखता, क्योंकि उसका केस जो है गाइस कोर्ट में पहुंच गया था, थाने में भी पहुंच गया था, तो आप लोग सोच सकते हो जब इतना रायता फैल गया है तो थोड़ा सा तसल्ली रख लेता, एक दो दिन malti chauhan को अपने घर पे रख लेते, या फिर वो अपने मम्मी यार के पास रुक जाती। हैंड टू हैंड जब इन दोनों की सलाह हुई, और सलाह होते ही बारह बजे रात में शादी हो गया था इन सब का, और शादी होते ही तो विष्णुराज अपना बयान दे रहा, malti chauhan अपना बयान दे रहा, खूब वीडियो से तमाशा हो गया। और जब सोचा malti chauhan ने अब जाऊं अपने ससुराल में, तो ससुराल जाते ही देख सकते हो आप लोग उसने अपनी ज़िंदगी गंवा दी। तो कह सकते हो ये सब जो हुआ है ना चैनल के ही हुआ है एक। और malti chauhan ये कह रही थी जो ये मेरा घर का मैटर था, इसमें मीडिया लोग को नहीं बोलना चाहिए था। तो पहली बात तो ये घर का मैटर था ही नहीं, ये पूरी वाईटी पे पता चल गया था जो किस तरीके का वीडियो है, कैसा है, कॉल रिकॉर्डिंग वायरल हो गई थी, तो ये पर्सनल चीज़ें हो नहीं सकती है। और अब malti chauhan का जो बच्चा है वो अब थाना से आ चुका है, घर पे गोरखपुरिया के पास में है, और गो-, उस बच्चे को भी लेके काफ़ी लड़ाई झगड़ा हो रहा था, हम ले जाएंगे हम ले जाएंगे। फाइनली अब वो बच्चा जो है gorakhpuriya bhauji के हाथ में है। और कहीं ना कहीं आप लोग ये सोचिए, अगर gorakhpuriya bhauji उस टाइम अगर कोई टाइट वाला, कोई स्ट्रॉन्ग वाला एक्शन लेती तो आज malti chauhan हमारे बीच में जिंदा होती। काश उस वक्त जो है सबका दिमाग चला होता और malti chauhan को भेजा नहीं होता साथ में। भेजा malti chauhan को साथ में, बारह बजे शादी हो गया और फिर ये सब फिर और चीज़ बिगड़ गई। और अब देखो दो तीन दिन के बाद में ये खबर आया जो malti chauhan अब रही नहीं। तो कह सकते हो आप लोग थोड़ा अगर तसल्ली रखती gorakhpuriya bhauji, मानते हैं महिला को। और ये लड़ाई झगड़ा में जितना भी वीडियो था ना, तो सारा वीडियो malti chauhan का यही चीख के चिल्ला के कह रहा है जो वो बेगुनाह थी, उसको फंसाया गया था और किस तरीके से उस पर झूठे आरोप लगाए थे। और मतलब कि इतने आरोपों के बाद भी कोई कह सकता है जो ये मर सकती है, बिल्कुल नहीं, क्योंकि हर एक वीडियो का वो जवाब दे रही थी। विष्णुराज इधर से वीडियो वीडियो खेल रहा था, malti chauhan उधर से वीडियो वीडियो खेल रही थी, काफ़ी वीडियो में उसने जवाब दिया है विष्णुराज का। तो सोचो वो बंदी कोई कायर तो हो नहीं सकती है जो इस तरीके से आत्महत्या कर ले।
और उसका पापा भी यही कह रहा है जो मेरी बेटी आत्महत्या नहीं कर सकती है। तो ये सोचने वाला एक सवाल है और जो कि ऑडियंस के दिमाग में भी इस तरीके से चल रहा है, जो अचानक से ऐसा क्या हो गया है जो malti chauhan इस दुनिया में नहीं रही और उसका मासूम सा बच्चा, सोचो गाइस उसकी ज़िंदगी तो बर्बाद हो गई ना। और बर्बाद करने वाला कौन है? ये कंट्रोवर्सी, कंट्रोवर्सी है बर्बादी का घर, उसका चैनल है, साला चैनल के चक्कर में देख सकते। malti chauhan यही कह रही थी इस वाले वीडियो में भी कि हम लोग का जब सलाह हो गया था, मीडिया वाले को भी पता था कि जब हमारा सब कुछ ठीक हो गया है तो दोबारा वीडियो नहीं बनाना चाहिए, फिर भी उसको काफ़ी परेशानी हुई ये सब चीज़ से। और विष्णुराज के बारे में भी कुछ बातें malti chauhan ने अब भी बताई है जो कि आप सबने सुना होगा। तो ये सब चीज़ में कितनी सच्चाई है, कैसा है, नहीं है, ये तो किसी को भी अभी तक पता नहीं चला है। तो आशा करो आप लोग जो हर एक चीज़ पता चले ऑडियंस को, जो किस तरीके से उसके साथ में हुआ है ये सब चीज़ें। और बात यहाँ पर यह आती है उसके मासूम बच्चे का, उसके लिए सपोर्ट करो गाइज malti chauhan को, बेचारी अब वो नहीं रही हमारे बीच में, तो कम से कम उसके बच्चे को आप लोग इंसाफ जरूर दिला सकते हो, ये चीज़ आप लोग कर सकते हो। और मेन बात यहाँ पर यह आती है कि malti chauhan इस तरीके से विष्णु पे जो आरोप लगा रही है तो झूठा तो हो नहीं सकता है। यहाँ पर पूरा जितना भी था ना पाप का घड़ा कह सकते हो एक, वो मालती के माथे पे फोड़ चुका था, जो मतलब कि जो भी।